नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और भाई स्वागत है आज के इस वीडियो में, जहां पर आज हम अगेन बात करने वाले हैं Hero Xtreme 160R के बारे में। अभी आप लोग पूछोगे क्यों? देखो रिसेंटली हमने Hero Xtreme 160R के स्टेल्थ वेरिएंट का रिव्यू किया था। सो वहाँ पे पब्लिक की डिमांड पता है क्या थी कि इसके नॉर्मल वाले वेरिएंट भी दिखाओ आकाश भाई। तो नॉर्मल वाले वेरिएंट में क्या चेंजेस हैं वो लोग पूछ रहे थे, कैसे नॉर्मल वाला वेरिएंट उससे डिफरेंट बन जाता है अपने स्टेल्थ वाले से, उसके बारे में लोग पूछ रहे थे। सो बेसिकली तो मैंने पिछली बार भी आपको बताया था, हमें चार वेरियंट्स देखने को मिल जाते हैं, अपना single disc, dual disc. Dual disc अभी आप अपने सामने देख रहे हैं। इसके बाद अपना एक हंड्रेड मिलियन एडिशन आ जाता है। एंड फाइनली जो पिछला वाला वीडियो देखा था ना आप लोगों ने, स्टेल्थ एडिशन, वो टॉप ऑफ the trim है। सो इस वीडियो में हम उन पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे जिससे डिफर करती है Hero Xtreme 160R stealth edition to normal edition. मतलब नॉर्मल वाले और उस वाले में क्या क्या अंतर है उसके बारे में बात करेंगे। एक्चुअली कोई अंतर है भी या नहीं, सबसे बड़ी बात तो ये पड़ जाती है, क्योंकि ओवरऑल जब आप इसे देखेंगे ना तो आपको सिर्फ कलर के अलावा और कोई अंतर पता नहीं चलेगा। एंड डीपली बोलूँ तो अंतर है भी नहीं, क्योंकि मैं उतनी देर से ढूंढ रहा था, मुझे कोई अंतर दिखा नहीं है। अंतर है सिर्फ pricing का, हज़ार रुपये वो आपको महंगी मिलती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एक मैट कलर मिल जाएगा, स्टेल्थ एडिशन मिल जाएगा। एंड जनरली आप जानते ही हैं जो थोड़े मैट कलर्स होते हैं या फिर अपने ब्लैक कलर्स होते हैं, चाहे कार हो चाहे बाइक हो, थोड़ी सी प्रीमियम लगती है। एंड कहीं ना कहीं आप खुद भी एक बार जज करिए, ये वाइट कलर आप एक बार देखिए एंड उसके बाद आप स्टेल्थ वाले एडिशन को देखिए तो रोड प्रेजेंस स्टेल्थ वाले एडिशन की ज़्यादा अच्छी मिलती है। सो, इस वीडियो में इसका हम एक पूरा का पूरा डिटेल्ड वॉक अराउंड करने वाले हैं, स्पेसिफिकेशंस, pricing आपके साथ शेयर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं एक्स शोरूम pricing के साथ। एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास इसका एक्स शोरूम प्राइस रहता है। अगर आपको इसका ऑन रोड प्राइस जानना है तो आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं Concept Hero से, जो कि हमारे यहाँ हरदोई में लोकेटेड है। एंड इसी के साथ साथ I want to give a special thanks to Concept Hero for helping me out. Okay, start करते हैं कीज़ के साथ। तो कुछ ऐसी की हमें यहाँ पे कंपनी ऑफर कर देती है Hero Xtreme 160R में। एक्सट्रीम का कोई भी वेरिएंट उठा लो या फिर पैशन प्रो से लगा के जितनी भी अपर सेगमेंट की बाइक्स हैं सभी में ऐसी हमें सिमिलर की देखने को मिल जाती है। Moving toward the front, so यहाँ पे Hero Xtreme 160R के अंदर हमें पूरा का पूरा एलईडी सेटअप कंपनी ऑफर कर रही थी। यहाँ पे अपने एलईडी डीआरएल्स आ जाते हैं, उन्हें मैं आपको एक बार जला के दिखा देता हूँ। सो ये देखिए, कुछ इस टाइप से डीआरएल वर्क करते हैं। नाइट के टाइम पे ये काफ़ी ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं एंड रोड पे मतलब एक अलग टाइप से अपना सिग्नेचर लुक बना देते हैं। एंड उसी के साथ साथ ये जो पूरी हेडलाइट यूनिट है, हाई बीम लो बीम दोनों के दोनों ही अपने रिफ्लेक्टर बेस्ड एलईडी रहने वाले हैं। Moving toward the turn signal indicators, so ये अपने पूरे के पूरे एलईडी हैं, जहाँ पे मैं हैजार्ड वाला सिस्टम भी देखने को मिल जाता है, वो आप पहले भी देख चुके होंगे वीडियोस के थ्रू, जो कि मतलब एक काफ़ी बढ़िया चीज़ बन जाती है। एंड सेगमेंट में काफ़ी कम बाइक्स हैं जो कि इस फीचर को ऑफर कर रही हैं। थर्टी सेवन एम एम के अपने यहाँ पे मैं डायमीटर में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। Performance is good, जो शॉक्स है ना मतलब बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है। काफ़ी अच्छा यहाँ पे सस्पेंशन वर्क किया गया है। नीचे की साइड आपको एबीएस की बैचिंग देखने को मिल जाएगी। इधर आ गया अपना रिफ्लेक्टर। एलॉय का लुक आप एक बार देख सकते हैं, रेड स्ट्रिपिंग के साथ काफ़ी ही ज़्यादा अच्छा लगता है। काफ़ी लाइट वेट बनाया गया है performance को इंक्रीज़ करने के लिए।
यहाँ पे अपना ग्लॉसी वाइट में जो बॉडी कलर्ड है उसमें फेंडर मिल जाता है, पूरा का पूरा फाइबर में है। क्वालिटी इज़ गुड, ईजिली जो ब्रेकेबल है वो नहीं है, मतलब लॉन्ग लास्टिंग आपको ये मिलेगा। इधर अपनी मैट की फिनिश आ जाती है। एबीएस की बैजिंग इधर भी है क्योंकि बाइक में हमें सिंगल चैनल एबीएस मिल रहा है। फ्रंट में आपको एबीएस मिल जाएगा, रियर में आपके पास ऑप्शन है, आप डिस्क या ड्रम दोनों के ही साथ जा सकते हैं। ऐसा कुछ यहाँ पे रिफ्लेक्टर आ जाता है। टू पिस्टन कैलिपर ये खुद का हीरो का है जो कि हीरो यूज़ कर रहा है। एंड रियर साइड में आपको सिंगल पिस्टन कैलिपर मिल जाएगा। इधर अपना आ जाता है कैटालिटिक कन्वर्टर जो कि मतलब गवर्नमेंट नॉर्म्स के तहत यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है। And moving toward the engine, 160 CC का single cylinder air cooled BS6 compliant fuel injected engine company यहाँ पे ऑफर कर रही है, which produces almost 14 bhp power and 15 Nm of torque. So power and torque wise ये काफ़ी अच्छा बन जाता है। जो पावर एंड टॉर्क की डिलीवरी है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे मैनेज की गई है। बाइक लाइट वेट होने की वजह से जो performance है ना वो काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी फील होती है। इनिशियल पिकअप की अगर बात करें तो मुझे वेल मेंटेन्ड लगा एंड ईजिली मतलब आप अपने पूरे कंट्रोल में रहते हुए बाइक को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड जो लॉन्चिंग है ना वो काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी है, मतलब ज़ीरो टू सिक्सटी बहुत कम सेकंड में ही ये कवर कर लेता है। हीरो एक्सट्रीम जब लॉन्च हुई थी ना तो कंपनी ने बेसिकली इसी चीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस किया था। पूरे के पूरे भाई ट्रैक्स पे इस बाइक को दौड़ाया था, बहुत सारे यूट्यूबर्स को बुलाया था, बहुत सारे लोगों को बुलाया था, जहाँ पे इसकी प्रॉपर टेस्टिंग की गई थी। सो performance रिलेटेड आपको यहाँ पे कोई भी इशू नहीं आने वाला है। एक चीज़ यहाँ पे क्लेवर पॉइंट है, आपको यहाँ पे किक स्टार्ट देखने को मिल जाता है। जनरली इस सेगमेंट में लोग अब इसे रिमूव आउट कर रहे हैं। इधर आ जाती है अपनी रियर ब्रेक, एल्युमिनियम में अपने यहाँ पे फुटरेस्ट आ जाते हैं। फ्रंट में आपको यहाँ पे जो मतलब आगे वाला फुटरेस्ट है रबड़ कोटेड आएगा, पीछे वाला पूरा का पूरा कास्ट एल्युमिनियम में आएगा, जो कि कुछ इस टाइप से दिखता है। काफ़ी ही अच्छा ये रहने वाला है। ऐसा कुछ यहाँ पे एग्जॉस्ट का लुक आ जाता है। एक प्लेट इधर आ जाती है सिल्वर में, एक प्लेट इधर एंड एक प्लेट इधर भी आ जाएगी। उसके बाद जो पूरी का पूरा लुक है ना वो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी एल्युमिनियम फ्रेमिंग इधर यूज़ की गई है। साइड की प्रोफाइल आप एक बार पूरी देख सकते हैं। 160R की बैजिंग इधर है, पूरा का पूरा काउल है एंड इन काउल में ही अपने जो ग्रैब हैंडल हैं वो फिक्स्ड रहने वाले हैं। इसकी क्वालिटी भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी यूज़ की गई है। रियर में आपको यहाँ पे मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। I think this one is the seven way adjustable, मतलब आप इसे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, अपनी सिटिंग के अकॉर्डिंग, अपने राइडिंग क्वालिटी के अकॉर्डिंग। सो अगर हम पीछे टायर की बात करें तो यहाँ पे हमें one thirty by seventy section का टायर मिल जाता है एंड जो अलॉय का साइज़ है वो अगेन सेम रहने वाला है। पीछे आपको एबीएस नहीं मिलेगा बट डिस्क एंड ड्रम दोनों ही वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। एंड जो पीछे का आउटलेट है वो कुछ इस टाइप से आता है एग्जॉस्ट का। एग्जॉस्ट नोट काफ़ी अच्छा है, वो आगे मैं आपको इसका सुनाऊंगा। ग्रैब हैंडल मैंने आपको बता दिए, स्मोक्ड आउट टेल लाइट है, जो कि बहुत से लोग समझ रहे थे सिर्फ स्टेल्थ एडिशन में आती है। नहीं भैया, स्टेल्थ एडिशन में नहीं, वो सभी वेरिएंट्स में कंपनी में ऑफर कर रही है। इवन that अगर आप सिंगल डिस्क लेंगे जाके, जो कि इसका बिल्कुल बेस वेरिएंट है, वहाँ पे भी ये चीज़ आपको मिल जाएगी। बाकी रियल लुक आप एक बार पूरा देख चुके हैं। इधर साइड आ जाएँ तो सारी गार्ड देखने को मिल जाता है। अगेन 160R की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी।
सीट के ऊपर बात करें सो बहुत से लोगों को लग रहा था जो सीट वाला अपडेट है वो सिर्फ स्टेल्थ एडिशन में है, सो ये चीज़ नहीं है। सो ये सीट वाला अपडेट भी सभी वेरिएंट्स में किया गया है। जो पहले एकदम हम्प टाइप का था सीट में, अब उसे रिमूव कर दिया गया है। उसके बाद जो पिलियन का कंफर्ट है वो पहले के कंपैरिजन में तो इंक्रीज़ हो चुका है। बाकी मैं और कुछ वर्डिक इस पर नहीं देना चाहूँगा, क्योंकि जनरली इस टाइप की जितनी भी बाइक्स होती हैं अपनी नेकेड सेगमेंट की, वहाँ पे पिलियन के कंफर्ट के लिए थोड़ा सा इशू रहता है। वो आप नेकेड में चले जाएँ, जैसे मैंने अभी फ़िलहाल नेकेड को ज़्यादा वो किया है, अपने अपाचे 160 आती है उसमें भी देख लो तो उसमें भी कुछ ऐसा ही सिटिंग कंफर्ट मिलेगा जैसा इसमें मिल रहा है। एंड uh, अपना होंडा की हॉर्नेट है तो वहाँ पे भी कुछ ऐसा ही कंफर्ट मिलता है। एम टी फिफ्टीन जो इस सेगमेंट में है, पहली बात तो वो ओवर प्राइस्ड है और कंफर्ट तो इससे भी घटिया वहाँ पे आपको मिलेगा। एंड ओवरऑल साइड की लुक आपने इधर की देख ली। यहाँ पे आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है, वन डाउन फोर अप वाला सिस्टम है। एंड अगेन ओवरऑल कुछ इस टाइप से रहता है, चैन अपनी ओपन रहने वाली है। यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशंस यहाँ पे दी गई हैं जो कि मतलब किसी काम की नहीं है एंड कोई इस पर ध्यान भी नहीं देता होगा मेरे ख्याल से तो। एंड ये पूरा का पूरा मामला हो गया moving toward the tank. So ये पूरा का पूरा जो काउल है ना टैंक का, ये फाइबर का है। क्वालिटी इज डिसेंट गुड, बहुत से लोग इसकी शिकायत करते हैं, बट पर्सनली अभी तक मैंने जितने भी लोगों के पास हीरो एक्सट्रीम देखी है उनके पास से मुझे कोई मेजर इशूज़ मिले नहीं related to the tank. Twelve litres का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। माइलेज की बात करें तो 45 टू 50 के एम पी एल ईजिली निकाल लेगी। एंड बाकी आपकी राइडिंग क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है आप इसे कैसे ride कर रहे हैं। सो, इधर चलें, इंस्ट्रूमेंट कंसोल पूरा का पूरा भाई सिमिलर है, डिट्टो वही चीज़ यहाँ पे भी यूज़ की गई है। ऊपर आरपीएम है, स्पीडोमीटर है, गियर पोजीशन इंडिकेटर है, ऑडोमीटर है, टाइम है, ट्रिप्स हैं, trip A trip B, and उसके बाद अपना नीचे फ्यूल गेज आ जाता है, सर्विस रिमाइंडर भी है, मतलब सब कुछ है यार। एंड इसकी जो ब्राइटनेस है वो आप अपने अकॉर्डिंग भी एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि काफ़ी क्लेवर पॉइंट बन जाता है। इसमें नेविगेट करने के लिए अपने आगे दो बटन, सेट एंड मूड, उसके थ्रू आप इसमें नेविगेट कर लेंगे। एंड उसके नीचे अपनी सारी की सारी नेसेसरी वार्निंग लाइट्स, यहाँ पे आ जाता है अपना कट ऑफ सेंसर जो साइड स्टैंड का है उसकी warning, engine check light, neutral, high beam, turn signal indicator इधर साइड में है, हाई बीम ये रही। उसके बाद अपना ABS and low fuel indicator इधर आ जाएगा। सो, ऐसा कुछ तो ओवरऑल मामला हो गया अपने इस डिजिटल स्पीडोमीटर का। ऊपर हीरो की बैजिंग आ जाती है, यहाँ पे आ गया अपना इग्निशन स्विच। सो लॉक वाला सिस्टम मतलब इधर से ही रहता है, जो कि जनरली आजकल सभी बाइक्स में आता है। अपराइट सिटिंग पोजीशन होने की वजह से जो हैंडल की क्वालिटी है, जो इसकी प्लेसमेंट है, कुछ इस टाइप से की गई है। इधर आ जाएं स्विच क्वालिटी के ऊपर, सो काफ़ी डिसेंट सी ही यूज़ की गई है यहाँ पे, मतलब जो स्विचेस की क्वालिटी है वो प्राइसिंग को देखते हुए ठीक है। यहाँ पे high beam, low beam, turn signal indicator, horn इधर है, इसकी क्वालिटी आप एक बार सुन लीजिए। सिंगल हॉर्न है बट जो टोन है ना वो काफ़ी यहाँ पे हाई रखी गई है। इधर साइड आ जाएं तो इधर सिर्फ एक सिंगल बटन आता है इंजन किल स्विच के लिए, एंड सेल्फ इसी में ही इंटीग्रेटेड है। सो एग्जॉस्ट नोट भी आप एक बार सुन लो।
न्यूट्रल करनी पड़ेगी भाई। सो, ऐसा तो कुछ रहा है इसका एग्जॉस्ट नोट। अब मैं जरा आपको इसका side stand cut off sensor का वर्क दिखा दूं। बाइक है स्टार्ट एंड अपन इसमें स्टैंड लगाएंगे। अभी बंद नहीं हुई है ना, अभी बंद नहीं होगी। ये देखिए, बस मैंने गियर डाला, क्लच भी नहीं छोड़ा था, फिर भी बंद हो गई। एंड अब ये स्टार्ट नहीं होगी, चाहे मैं कितनी ही कोशिश क्यों ना कर लूँ स्टार्ट करने की। अभी मैं आपको शो करता हूँ, ये देखिए मैं सेल्फ बटन दबा रहा हूँ, ये फिर भी स्टार्ट नहीं हो रही है। एंड इस पोजीशन में आप इसे स्टार्ट नहीं कर सकते, it means that neutral में स्टैंड के साथ स्टार्ट हो जाएगी, बट जैसे ही आप गियर डाल के आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे ये स्टार्ट नहीं होगी। सो, ऐसा तो कुछ ओवरऑल मामला रहता है अपनी Hero Xtreme 160R का। So that's all about the all over bike. Xtreme 160R के बारे में डिटेल में हम एक वीडियो पहले भी कर चुके हैं, जहाँ पे हमने छोटी-छोटी बातों के ऊपर भी बहुत डीपली बात की थी। ये वीडियो तो सिर्फ पब्लिक डिमांड पे बनी है, जिन लोगों को xtreme 160R के नॉर्मल वाले वेरिएंट का रिव्यू चाहिए था। So that's all about the bike. जितनी भी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन थी मैंने शेयर कर ली हैं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हम लाते रहते हैं। बाकी भाई मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।